हेलो एवरीवन, मैं आपकी होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं Wonderfullgarden. तो दोस्तों, आज मैं फिर से आपके लिए एक विंटर का फ्लावरिंग प्लांट लेकर आ गई हूँ। दोस्तों, यह है हमारा sweet alyssum और ये इतनी फ्लावरिंग करता है, इतनी फ्लावरिंग करता है कि आप अगर इसका एक छोटा सा भी प्लांट लेकर आते हैं तो नेक्स्ट ईयर आपको इतने शीट दे देगा कि दोस्तों आपको बार बार ये प्लांट खरीदने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। दोस्तों, इसमें बहुत धीमी धीमी सी खुशबू भी आती है और ये बहुत सारी कलर वैरायटी में आपको नर्सरी से मिल जाएगा। दोस्तों, इसके दो वीडियो ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। एक बार आपने शेड लगाते हुए और दोस्तों दूसरी बार मैंने इसकी केयर आपके साथ शेयर करी थी। तीसरी वीडियो में दोस्तों आज मैं आपको इसकी शेड दिखाऊंगी, क्योंकि दोस्तों ये प्लांट इतनी जल्दी शेड बनाने लग जाता है और धीरे-धीरे आते आते इसका फूल जो है वो ख़त्म होने लग जाता है। तो दोस्तों अभी भी अब जनवरी चल रही है और ये प्लांट अप्रैल तक या मार्च तक बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। अगर हम इसी से अभी शेड ले लेंगे तो दोस्तों ये प्लांट हमारा ख़राब हो जाएगा, क्योंकि लास्ट में जब हमारा प्लांट फ्लावरिंग के बाद शेड बनाता है तो वो अपने मरने वाली स्टेज पे पहुंच जाता है, क्योंकि प्लांट को भी पता है कि हम शेड बना करके अब उनका कोई काम नहीं रहता तो वो ख़त्म हो जाता है। दोस्तों इस प्लांट को मुझे अभी नहीं मारना है, मैं भी चाहती हूँ कि मैं इस प्लांट से मार्च तक खूब अच्छी फ्लावरिंग लूँ। दोस्तों ये आपके साथ भी हो रहा होगा, अगर आप नहीं जानते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको आज की वो ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे कि हम अपने प्लांट को मार्च तक खूब अच्छे से इनसे फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करें। Sweet alyssum दोस्तों इतना हार्डी प्लांट होता है, अगर एक बार आप इसे अपने गार्डन में लेकर आ गए हैं और इसके शीड अपने आप ही बन के नीचे निकलते रहते हैं प्लांट से, तो दोस्तों नेक्स्ट ईयर ये अपने आप ही ग्रो हो जाएगा, चाहे आपके शीड आप शीड लगाएं या ना लगाएं। दोस्तों मेरे साथ ऐसा ही हुआ था, मैंने कुछ शीड आपके साथ लगाए थे, लगाते हुए दिखाए थे, लेकिन उसके बावजूद भी ये मेरी क्यारी में अभी तक भी निकलते ही जा रहे हैं। देखिए दोस्तों मेरी sweet alyssum की ये वाले प्लांट की कितनी प्यारी कंडीशन है, खूब अच्छे से प्लांट फ्लावरिंग कर रहा है। इसकी फ्लावरिंग आप देख पा रहे हैं कितनी हेल्दी लग रही है। अब आप देखिए दोस्तों ये है मेरा दूसरा प्लांट जो कि अब आप देख पा रहे हैं थोड़ा बुझा बुझा से आपको ये लग रहा होगा, और इसकी फ्लावरिंग, फ्लावरिंग जो है वो भी ज़्यादा खास नहीं दिख रही, एकदम बुझी बुझी सी आपको लग रही है, पीले से पन पे आ गई है। क्योंकि दोस्तों ये मेरा प्लांट अब धीरे धीरे नीचे के देखिए शीड बनाना इन्होंने शुरू कर दिया। जब हमारा प्लांट शीड बनाना शुरू कर देता है तो दोस्तों फ्लावरिंग उस पर धीरे धीरे ख़त्म होनी शुरू हो जाती है और वो अपना सारा ध्यान फ्लावरिंग पे लगाता है और सारी एनर्जी अपनी शीड को देना शुरू कर देता है।
दोस्तों, अब हम इस प्लांट को किस तरीके से बचा सकते हैं? वैसे ये प्लांट मरेगा नहीं, बहुत आराम से इस प्लांट को हम बचा सकते हैं। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, फ्लावरिंग कहाँ से स्टार्ट करता है और धीरे खिलते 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 इसकी स्टैम्प इतनी लंबी हो जाती हैं। और दोस्तों, आप जो आप देख पा रही हैं, ये बारीक बारीक से ये सब इसके शीड होते हैं। अब आप देखिए, अगर हम एक प्लांट लाते हैं तो कितने हमें शीड मिलते हैं और जितने हमारी क्यारी में गिर जाते हैं। दोस्तों, ऐसा होता है ये प्लांट फ्लावरिंग करता रहता है और इनके शीड गिरते रहते हैं, वहीं पे इनके बेबी प्लांट्स निकलते रहते हैं जनवरी में भी या मार्च में, जब भी आपको लगेगा ये निकलते ही रहेंगे। अब देखिए दोस्तों, मेरे हाथ पे जितने भी पीले पीले दिख रहे हैं बारीक बारीक से, ये सब इसके शीड ही हैं। जो आपको ग्रीन और वाइट दिख रहा है वो नहीं, जो पीले से आपको कलर के दिख रहे हैं वो इसके शीड होते हैं और ये इतने आराम से ग्रो हो जाते हैं। अब देखिए दोस्तों, मैंने यहीं पे डाल दिया है और मार्च तक भी अभी पाँच दस दिन में इनके शीड निकल आएँगे और इनके जब पौध निकलती है तो पौध पे ही फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। इनके छोटे छोटे प्लांट पे बहुत आराम से फ्लावरिंग हो जाती है। अगर आप इनकी एक बार पिंचिंग कर देते हैं तो इतना फैल के ये प्लांट आता है। अब आप देखिए दोस्तों, मैं इसकी जितनी भी फ्लावरिंग है, जितने भी नीचे से शीड बनाना शुरू करा है मेरा प्लांट, मैं वहाँ तक ही इनको कट कर दूँगी। दोस्तों, इससे क्या होगा कि हमारा प्लांट नीचे से ग्रोथ करना शुरू करेगा और मैंने इसके शीड वाले सारे पार्ट निकाल दूँगी। जब हमारा प्लांट नीचे से अपनी न्यू न्यू ब्रांचेस निकालेगा और फिर उन पे फरवरी तक अच्छे से ब्रांचेस आ जाएँगी और ये फरवरी में ही फ्लावरिंग करना शुरू कर देगा। अब आप देखिए, ये दोस्तों मैंने पहले कट किया होगा, आप देख सकते हैं लीफ जहाँ से निकल रही है उसके साथ से ही देखिए इसकी छोटी छोटी सी अब ब्रांचेस निकलनी शुरू हो चुकी हैं। तो दोस्तों ऐसे ही इसमें इतनी सारी ब्रांचेस निकलेंगी अगर हम इन्हें कट कर देते हैं तो। और दोस्तों जितने भी हमारे ये कटे हुए sweet alyssum के ब्रांचेस हैं, इन्हें आप उठा करके एक जगह ऐसे में बना के रखिए जहाँ पे हम अपने लीफ कंपोस्ट बना सकें। जितने भी हमारे किचन से निकलते हैं या हमारे प्लांट से ही सूखी हुई लीफ निकलती हैं, उन्हें हमें एक जगह इकट्ठा करके रखना चाहिए। इससे हम अपने घर पे ही लीफ कंपोस्ट आराम से बना सकते हैं। और दोस्तों इस प्लांट को ज़्यादा केयर की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती, बस इसकी सोइल में हल्की सी आप नमी बना के रखिए। अगर आप एक या दो दिन भूल जाते हैं तो कुछ नहीं होता, लेकिन दोस्तों ज़्यादा दिन के लिए इसे बिल्कुल बिना पानी के मत रखिए, क्योंकि ये बिल्कुल नीचे के लिए, नीचे की साइड एकदम झुक जाता है, लटक जाता है, ऐसे लगता है जैसे अब मर ही गया। लेकिन जैसे ही आप पानी डालेंगे ये प्लांट फिर से अपनी ब्रांचेस को खड़ा कर लेगा और एकदम हेल्दी हो जाएगा।
तो हमारे विंटर के जितने भी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनमें हल्की सी नमी आप ज़रूर बना के रखें, क्योंकि दोस्तों एक तो कंटिन्यू में फ्लावरिंग होती रहती है, ऐसे में अगर हम उनकी सोइल को सूखी रखेंगे तो वो एकदम से मुरझाने लगता है, लेकिन अगर आप हल्की वाटरिंग कर देंगे तो आपके प्लांट फिर से हेल्दी हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, अब इसकी जितने भी सूखी हुई लीफ हैं वो मैं इनको निकाल दूंगी, क्योंकि दोस्तों सूखी हुई लीफ भी हमारे प्लांट की एनर्जी को खाती रहती है, वेस्ट करती है। तो आप भी इस तरीके से अपने प्लांट को कट कर सकते हैं और फरवरी तक या मार्च अप्रैल तक बहुत अच्छी इनसे फ्लावरिंग ले सकते हैं। दोस्तों ये मैंने आपके साथ आ, अक्टूबर में इसके शीड लगाए थे और अक्टूबर नवंबर में ही इन्होंने फ्लावरिंग करना शुरू कर दिया था। वैसे तो अगर आप इसे पोट में लगाना चाहते हैं, हैंगिंग बास्केट में लगाना चाहते हैं या ऐसी जगह पे जो आपकी जगह खाली पड़ी हुई है और वो देखने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, आप वहाँ पे भी लगा सकते हैं। ये बहुत कम सोइल में बहुत आराम से ग्रो हो जाता है। और दोस्तों मैंने इनको हैंगिंग बास्केट में अपने छोटे-छोटे पोटों में या जो मेरे बड़े प्लांट्स हैं उनके नीचे भी मैंने इनको लगाया हुआ है। कुछ मैंने क्यारी में लगाई हुई हैं अपने स्वीट अलाइज़म को। दोस्तों इसके फूल तो बेशक बहुत छोटे होते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं जब ये बंचेस में खिलता खिलते हैं। हर जगह वाइट ही वाइट नज़र आता है। तो आप इस प्लांट को ज़रूर ऐड करें, ज़रूर लगाएं। और दोस्तों ये प्लांट एक ऐसा प्लांट है, अगर हम इसे एक बार लेकर आएँ, दोस्तों ये प्लांट मेरे पास सात आठ साल से है और एक ही मैं इसका प्लांट लेकर आई थी, तब से ही मैंने इसके इतने शेड रख लेती हूँ और नेक्स्ट ईयर अपने आप भी कुछ निकल आते रहते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए दोस्तों ये मेरे प्लांट की जो फ्लावरिंग हो गई थी बहुत, और मैंने इसको भी ऐसे ही कट कर दिया था। अब देखिए धीरे धीरे इस पर फ्लावरिंग आना शुरू हो चुका है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ दोस्तों वो प्लांट जो इस छोटी सी क्यारी में अपने आप ही शीड से निकलते रहते हैं। और दोस्तों जो कूलर होता है, वेस्ट हमारा जो कूलर था ख़राब हो चुका था, कूलर की तीन विंडो होती हैं वो ही मैंने इस पर लगाई हुई है। इनको ईंट के ऊपर रख के और रैक्सीन डाल के मैंने मिट्टी वगैरह लगा दी। और देखिए दोस्तों विंटर में तो मैं स्वीट अलाइज़म लगाती हूँ या फिर समर में मैं इसमें पर्सनल पोचुला ये चीज़ लगाती हूँ जिनमें कम रूट्स चलती हैं और बहुत अच्छी ये मेरे को प्यारा लगता है जब इन पे फ्लावरिंग होती है। बीच की जगह आपको खाली लग रही है क्योंकि दोस्तों यहाँ से मैंने कुछ पौध निकाल ली थी इधर उधर लगाने के लिए। और देखिए दोस्तों ये हैं वो प्लांट्स जो कि अपने आप ही सीड से ग्रो होते रहते हैं। ये मैंने सीड से नहीं लगाए हैं, ये अपना आप ही जैसे सीड गिरते रहते हैं ये अपना आप ही ग्रो होते रहते हैं। इतना ये हार्डी प्लांट है। तो दोस्तों इसे आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। अभी भी देखिए छोटे-छोटे प्लांट्स निकलते ही जा रहे हैं और जगह भी नहीं है लगाने की, लेकिन क्यारी में अपना आप ही निकलते जा रहे हैं। दोस्तों ये जितने भी शीड अब आप देख पा रहे हैं जो निकल रहे हैं, ये मेरे पिछले साल के होंगे इस मिट्टी में, वो ही निकल रहे हैं। क्योंकि दोस्तों अभी तक इन पे शीड बने नहीं हैं इस प्लांट पर, इसीलिए मैं दावे के साथ कह रही हूँ ये मेरे पिछले साल के होंगे और वो ही निकलते जा रहे हैं।
तो दोस्तों, इस प्लांट को आप अपने गार्डन में एक बार ज़रूर ऐड करें, ज़रूर लेकर आएँ, क्योंकि एक बार अगर आप इसे लेकर आएँगे तो ये कभी भी आपके गार्डन से नहीं जाएगा। बहुत सारे कलर में भी अब ये आने लगा है मेरे पास, तो इसे इसका वाइट ही कलर है। तो दोस्तों, ये थी हमारे स्वीट alyssum को लेके एक छोटी सी केयर या आप टिप बोल सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अपने किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक पे। बाय।